Hello friends, मैं हूं आपका दोस्त, आपका ट्रेनर जसपाल रावत। फ्रेंड्स, मेरे पिछले वीडियोस में हमने रेनी season और विंटर season यानी कि वर्षा ऋतु और शीत ऋतु पर डिस्कस किया था। आइए इस वीडियो में हम summer season यानी कि ग्रीष्म ऋतु, spring यानी कि शरद ऋतु और autumn यानी कि पतझड़, इन सीजन्स पर चर्चा करेंगे। summer, ग्रीष्म ऋतु। This season is experienced between mid of March to mid of June. यह season मार्च के मध्य से लेके जून के मध्य तक चलता है। The different temperature names for summer are. ग्रीष्म ऋतु में अलग अलग तापमान को अलग अलग नाम से पुकारा जाता है, तो आइए उन पर चर्चा करते हैं। सबसे पहले है warm, यानी कि जब ठंड खत्म हो जाती है उसे warm कहते हैं। tepid, जब मध्यम गर्मी पड़ती है, मॉडरेटली warm, यानी कि मध्यम गर्मी है, ज़्यादा गर्म भी नहीं, ज़्यादा ठंडा भी नहीं। hot, hot का मतलब होता है गर्म। जब हमें पंखे की या छांव की जरूरत पड़ती है तो उसे हम hot कहते हैं। फिर आता है sultry, hot and ह्यूमिड। जब गर्मी होती है और ह्यूमिडिटी भी होती है यानी कि उष्मा होती है, उस वक्त हम sultry वेदर कहते हैं। उसके बाद है scorching, यानी कि झुलसा देने वाली गर्मी, burning by sun rays. Perspire, ये गर्मी का नाम नहीं है, ये पसीने का नाम है, जिसे हम पसीना कहते हैं। Perspire, give out sweat through pores of skin. हमारे स्किन यानी चमड़ी के छिद्र में से जो पानी बाहर आता है उसे हम perspire या स्वेट कहते हैं।
आगे है hot wave, इसे हम हिंदी में लू कहते हैं। लू लगने से आदमी की मौत भी हो जाती है। तो ये थे गर्मी के अलग अलग प्रकार। अब हम आगे सीखेंगे spring season. Spring वसंत ऋतु। Spring is season following winter and preceding summer. ये season शीत ऋतु के बाद और ग्रीष्म ऋतु से पहले आती है। When it is spring in northern hemisphere, it will be autumn in the southern hemisphere. जब उत्तरी ध्रुव में spring होता है तो दक्षिण ध्रुव में autumn season चलता है। Autumn यानी कि पतझड़ का season. In India mid of Feb to mid of March. यह season भारत में फरवरी के मध्य से लेकर मार्च के मध्य तक चलता है। It is the most pleasant season in India. Bharat में ये सबसे सुहावना मौसम है। In spring the day length increases as the season progress. Spring में दिन बड़े होने लग जाते हैं जैसे जैसे season आगे बढ़ता है। अगला season है autumn, पतझड़। Autumn marks the transition from summer to winter in September in the northern hemisphere और March in the southern hemisphere. Autumn जो है summer से विंटर की तरफ जाने वाले season को कहा जाता है। ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में सितंबर के महीने में होता है और सदर्न हेमिस्फीयर में मार्च के महीने में होता है। When the duration of daylight become noticeably shorter and the temperature cools down considerably. जब दिन छोटे होने लग जाते हैं और टेम्परेचर ठंडा होने लग जाता है तो वो autumn season का आगमन होता है। One of the main feature is shedding of leaves from deciduous trees. जब पेड़ अपने पत्ते गिराने लगते हैं या पतझड़ होने लगता है तो उस season को autumn season कहते हैं।
Friends, India में हम मेनली तीन season एक्सपीरियंस करते हैं, summer season, winter season और रेनी season. लेकिन अगर आप यूरोप या ऑस्ट्रेलिया की तरफ जाओगे तो आप पाओगे कि वहाँ पर summer तो नहीं के बराबर होता है, रेनी season कोई season नहीं है क्योंकि वहाँ कभी भी बारिश हो जाती है। तो वहाँ पे तीन season मेन होते हैं, विंटर, autumn और spring season. तो ये थे हमारे सीजन्स की जानकारी। कैसा लगा दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो? अगर आपको पसंद आया तो इसे like कीजिए, subscribe कीजिए ताकि मेरा कोई आने वाला वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। अपने दोस्तों के साथ share कीजिए और हाँ, कमेंट्स ज़रूर लिखिए, इससे मुझे फीडबैक मिलता रहता है। Thank you friends, keep learning, have a nice day.